स्थानीय विधायक को देना चाहिए था, उससे अधिक सम्मान माननीय sanjay singh जी देते हैं। इसलिए यहाँ के लोगों की इच्छा है कि हमारा प्रतिनिधि sanjay singh जैसा व्यक्ति हो।
का तैयारी है कि 2025 में जो <clears throat> Bihar विधानसभा का चुनाव होने वाला है, उसमें हम लोग बाढ़ के सीट, जो परंपरागत जनता दल यूनाइटेड का सीट है, वो जनता दल यूनाइटेड के सीट का मांग कर रहे हैं। sanjay singh के बारे में हम लोग चाहते हैं कि वो चुनाव लड़ें, बाकी जब नेतृत्व जिनको भी फिर तय करके भेज देगी, हम लोग उनके साथ व्यक्तिगत काम पर यहाँ चुनाव, चूंकि फिर जब वहाँ शीर्ष नेतृत्व भेज देता है तो हम लोग को मदद करना है, लेकिन इस बार हम लोग कोई कड़ा निर्णय भी ले सकते।
अब जेडीयू और आम यहाँ के सारे लोगों का यह है कि अब जेडीयू का हमारा सीट है, इसलिए हम लोग एक कार्यकर्ता के नाते अपने क्षेत्र नेतृत्व से, आदरणीय नीतीश कुमार जी, माननीय मुख्यमंत्री जी से, आदरणीय मंत्री, केंद्रीय मंत्री ललन बाबू से हम लोग यह मांग करते हैं कि जेडीयू का सीट बाढ़ का जो पुराना रहा है उसको पुनः फिर यहाँ से जेडीयू का प्रत्याशी हो, ताकि यहाँ जेडीयू के जो कार्यकर्ता हैं उसका भी उनका भी थोड़ा मनोबल हाई हो। उन
नमस्कार, आप देख रहे हैं news4Nation, मैं हूं आपके साथ है नरोत्तम सिंह। अभी हमारी मौजूदगी Barh Vidhan Sabha क्षेत्र में है। विधानसभा चुनाव में करीब एक वर्ष अभी समय है, लेकिन तैयारी अभी से ही शुरू हो गई है। अभी जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये Barh Vidhan Sabha के मुखिया लोग हैं और ये लोग अभी मीटिंग कर रहे हैं। आखिर क्या कारण है कि ये लोग मीटिंग कर रहे हैं, क्या कारण है कि आप लोग यहाँ मीटिंग कर रहे हैं, क्या तैयारी है विधानसभा?
हम लोग का तैयारी है कि 2025 में जो <clears throat> Bihar विधानसभा का चुनाव होने वाला है, उसमें हम लोग बाढ़ के सीट, जो परंपरागत जनता दल यूनाइटेड का सीट है, वो जनता दल यूनाइटेड के सीट का मांग कर रहे हैं। यहाँ पर जो भी लोग यहाँ पर जुटे हुए हैं वो सभी जनप्रतिनिधि हैं और जनता दल यूनाइटेड के सभी वरिष्ठ कार्यकर्ता, जो माननीय नीतीश कुमार जब यहाँ से मुख्यमंत्री चुनाव लड़ते थे एमपी का, उस समय के सभी कार्यकर्ता यहाँ पर जुटे हैं। यहाँ पर मनोज भैया हैं, मुन्ना जी हैं, जितने आपको नजर आ रहे हैं सभी जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ता हैं। हम लोग का बस एक मांग है कि जो 2015 तक हम लोग का जदयू का सीट यहाँ पर चला था, वो 2025 में भी जदयू का सीट रहे। और जब शीर्ष नेतृत्व के पास हम लोग अपना दिए हैं मंतव्य, जिनके बारे में कि उनको लड़ा जाए, sanjay singh के बारे में हम लोग चाहते हैं कि वो चुनाव लड़ें, बाकी जब नेतृत्व जिनको भी फिर तय करके भेज देगी, हम लोग उनके साथ हैं।
किनके बारे में अच्छा, आप जो मौजूदा विधायक है ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू, पहले जेडीयू में ही थे, काम उम किए हैं?
देखिए, हम मौजूदा विधायक को हटाने की बात बोल रहे हैं, जनता दल यूनाइटेड का सीट होना चाहिए तो ऑटोमेटिक वो हट रहे हैं। और काम जब नहीं करें तब ना आक्रोश है यहाँ के बीच, जनता जनता में जो आक्रोश है, जब काम नहीं हुआ है तब ना आक्रोश है। ऐसे आप जब पूरा Barh Vidhan Sabha का जाइएगा बेलछी के, के अथी में तो पता चलेगा काम हुआ कि नहीं। आप बिहारी बिहार एक नंबर बूथ है रामनगर,
आप जनप्रतिनिधि हैं, जनता से मिलते हैं, जनता का क्या रुझान है, काम किए हैं या नहीं? वो
जनता में पूरा आक्रोश है उनके प्रति, जनता में पूरा आक्रोश है। 2005 से लेकर जो चुनाव जीतते हैं वो एनडीए के तौर पर निकल जाते हैं, व्यक्तिगत काम पर यहाँ चुनाव, चूंकि फिर जब वहाँ शीर्ष नेतृत्व भेज देता है तो हम लोग को मदद करना है, लेकिन इस बार हम लोग कोई कड़ा निर्णय भी ले सकते हैं। शीर्ष, हम अपने शीर्ष नेतृत्व को अवगत करा देंगे इस बात के लिए।
आप लोग मीटिंग कर रहे हैं, क्या यहाँ लोग कह रहे हैं कि जो मौजूदा
अभी मीटिंग नहीं कर रहे हैं हम लोग, आपस में बैठ उठ रहे हैं, आप कुछ मीटिंग कुछ करेंगे?
क्या चर्चा हो रही है?
कुछ चर्चा नहीं है। हम लोग जनता दल मुख्यमंत्री जी से मांगते हैं कि जनता दल के सीट रहे।
सीट रहे।
हाँ, और कुछ बात रहे।
आखिर क्या कारण है कि आप लोग जेडीयू को सीट चाहते हैं, बीजेपी के विधायक है जो अभी काम नहीं कर रहे हैं?
नहीं नहीं, जेडीयू का ही सीट पहले था ही। जो आज विधायक हैं वह 2005 में, 2010 में वो जेडीयू से ही विधायक थे और आज उसके बाद वो नीतीश कुमार से उनका मतभेद हुआ और वे पार्टी छोड़ के अलग गए। पुनः 2020 में वह चुनाव लड़े एनडीए में, तो जेडीयू और बीजेपी साथ में रह के उनका जेडीयू के भी कार्यकर्ता लोग उनको मतदान करके वोट दे के उनको जिता के भेजा। लेकिन अब जेडीयू और आम यहाँ के सारे लोगों का यह है कि अब जेडीयू का हमारा सीट है, इसलिए हम लोग एक कार्यकर्ता के नाते अपने क्षेत्र नेतृत्व से, आदरणीय नीतीश कुमार जी माननीय मुख्यमंत्री जी से, आदरणीय मंत्री केंद्रीय मंत्री ललन बाबू से हम लोग यह मांग करते हैं कि जेडीयू का सीट बाढ़ का जो पुराना रहा है उसको पुनः फिर यहाँ से जेडीयू का प्रत्याशी हो, ताकि यहाँ जेडीयू के जो कार्यकर्ता हैं उसका भी उनका भी थोड़ा मनोबल हाई हो, उनको भी कुछ काम समझ में आवे। और जो वर्तमान विधायक जी हैं उनके द्वारा तो कोई जदयू कार्यकर्ता का कोई कहीं कोई खोजबीन ही नहीं होता है, फिर चुनाव होगा फिर पुनः। लेकिन हम लोग इसलिए चाहते हैं कि हम लोगों का जेडीयू का हमारा कैंडिडेट हो और विचार हम लोगों का है कि श्री sanjay singh mlc हैं, वह पहले भी कार्यकर्ता से जुड़े हुए हैं, इसलिए हम लोगों का मांग है। और हमारे जेडीयू के वह कार्यकर्ता और हर कार्यकर्ता के दुख सुख देखते हैं, समझते हैं, हर समय उपस्थित रहते हैं, इसलिए हम लोगों का मांग है कि यहाँ से अपने केंद्रीय नेतृत्व नीति से कि यहाँ से जेडीयू सीट बाढ़ को हो और संजय बाबू यहाँ से चुनाव लड़े। हम लोगों का स्पष्ट मांग है।
और भी कुछ लोग हैं, उन लोगों से भी बातचीत करने का प्रयास करते हैं। आखिर मौजूदा विधायक है, उनके खिलाफ इतनी नाराज़गी क्यों है?
वो बीस साल में कोई काम ही नहीं किए हैं, सारा फंड अपना बेचने का काम किए हैं। कोई भी एक भी परकर नहीं बता सकता है कि किसी को बिना कमीशन के फंड दिए होंगे। और संजय भैया बाढ़ का एमएलसी नहीं, पूरे bihar का है, बाढ़ उनका क्षेत्र नहीं है, फिर भी कम से कम दो करोड़ का काम बाढ़ में किए हों।
मतलब sanjay singh mlc रहते हुए विधायक से ज़्यादा काम बाढ़ में कर रहे हैं।
ज़्यादा ज़्यादा बिल्कुल बिल्कुल, तो देखने की चीज़ है गली गली में।
आप जनप्रतिनिधि हैं, जनता के बीच में जाते होंगे, जनता का क्या रुझान है?
संजय भैया ही मात्र विकल्प है बाढ़ का, वही बाढ़ का विकास कर सकते हैं और जो मौजूदा विधायक हैं वो आज तक बाढ़ में कोई काम ही नहीं किए हैं, जो भी काम किए हैं बिजनेस किए हैं बाढ़ में सिर्फ।
चलिए और तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं, कुछ लोग हैं। पिछले दिनों जो एमएलसी हैं sanjay singh, उन्होंने ऐलान किया था कि बाढ़ से चुनाव लड़ेंगे और इसी को लेकर हम आज जनप्रतिनिधि लोगों से बातचीत करते हैं कि आखिर sanjay singh ऐलान किए हैं, क्या बाढ़ के जनता उनको विजयी बनाएगी?
हम लोगों का सौभाग्य होगा अगर वहाँ से चुनाव लड़ते हो, क्योंकि बाढ़ में मौजूदा जो विधायक हैं उनसे लोग इतने क्षुब्ध हैं कि परिवर्तन की एक बार बार विधानसभा में बह रही है और लोग चाहते हैं कि परिवर्तन हो, क्योंकि इनका जो विकास का एजेंडा हो या सामाजिक सुधार की बात हो या किसी तरह का कोई कार्य हो, इनको इस चीज़ से कोई मतलब होता नहीं है। जब भी बाढ़ को विधायक की आवश्यकता होती है, बताया जाता है कि ये दिल्ली में है। तो अक्सर हम लोग देख रहे हैं, तो बाढ़ चूँकि नीतीश कुमार जी जो bihar के मुख्यमंत्री हैं और केंद्रीय मंत्री ललन बाबू की कर्मभूमि रही है, तो यहाँ के लोग शीर्ष नेतृत्व से डायरेक्ट जुड़े हुए हैं और लगभग सारे लोग उन तक अपनी बातें पहुँचा दी है। उनको निर्णय जनता के दबाव में लेना ही होगा। अगर जनता के दबाव में नहीं निर्णय ले पाएंगे तो हम लोग सामाजिक कार्यकर्ता, हम लोग परिवर्तन के लिए प्रतिबद्ध हैं। अगर ये सही विधायक होते तो बाढ़ आज जिला होता, और अगर बाढ़ जिला होता तो विकास की कुछ अलग स्थिति बाढ़ में दिखाई देती। बाढ़ में का जिला नहीं बनना विकास के लिए सबसे बड़ा बाधक है, और बाढ़ को जिला नहीं बनाने में सबसे बड़ा रोड़ा यहाँ के स्थानीय विधायक हैं। अगर इन्होंने प्रयास किया होता तो निश्चित तौर पर बाढ़ जिला बन गया होता, क्योंकि मुख्यमंत्री जी ने अपने भाषण में कहा था कि बाढ़ को हम जिला बनाएंगे, लेकिन जिला बनाने के लिए इन्होंने कोई प्रयास नहीं किया।
sanjay singh यहाँ से अगर जीतते हैं तो जो आप लोग का मांग है उसे पूरा कर देंगे?
बिल्कुल बिल्कुल आशा है, इसलिए कि जब यहाँ के कुछ नहीं है तो अपने विकास स्थान मतलब जो एमएलसी का फंड होता है विकास के लिए, तो उसका एक अच्छी खासी राशि उन्होंने Barh Vidhan Sabha में भी खर्च किया है। तो ऐसा प्रतीत होता है कि उनको इस क्षेत्र से लगाव है और यहाँ के कार्यकर्ता भी उन लोगों से डायरेक्ट जुड़े हुए हैं। तो जितना सम्मान स्थानीय विधायक को देना चाहिए था, उससे अधिक सम्मान माननीय sanjay singh जी देते हैं। इसलिए यहाँ के लोगों की इच्छा है कि हमारा प्रतिनिधि sanjay singh जैसा व्यक्ति हो, ताकि बाढ़ का समेकित विकास हो सके।
अच्छा, बाढ़ का विकास जो स्थानीय विधायक हैं वो कर रहे हैं।
बाढ़ का विकास एनटीपीसी किया, जनप्रतिनिधि यहाँ जितने भी हुए, विकास जो सरकारी फंड है वो तो कोई प्रतिनिधि रहेगा तो देगा। इसलिए विकास के नाम पर वो केंद्र सरकार राज्य सरकार विकास कर रही है, कोई अपने जिम्मे ठीकरा फोड़ता है तो गलत बात है।